सब्सक्राइब करें जोतिस SPS चैनल को और बेल को दुबाईए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नवास्कार दोस्तों आप सो भी का स्वागत है तो आज हम जानेंगे आपके अंगूठे पे बनने वाली इस आख की शेप का रहस्य क्या है अब देखिए इसको यव भी कहा जाता है और ये अगर आपके अंगूठे पे प्रॉपर बना हुआ है तो ये कैसे आपके जीवन को प्रभावित करता है क्योंकि इसके होने से आपके जीवन में आता है बड़ा बदलाव और ये लक्की भी होता है वो कैसे और कैसे आपको मिलेगा लाब अगर आप भी जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के आखर तक बन रहीएगा मिलेगी संपूरन जानकारी शिरुवात करेंगे आपके एक लाइक के साथ आपका जाला समय नहीं लेते हैं आईए शिरू करते हैं शिरुवात करने से पहले जैसे कि आपको हर वीडियो में बताते हैं कि अगर आप लड़के हैं तो अपने राइट एंड में अगर लड़की हैं तो अपने लेफट एंड में एजानकारी को देखिएगा और इसी के साथ अगर आप जाते हैं हमसे परसनली बात करके अपनी समस्या का समधान तो लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में हमारे इंस्टागराम और ट्विटर अकाउंट का जाकर आप दोनों कांट से फोलो कीजिए जो भी पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं तो दोस्तो आईए जान लेते हैं यहाँ पर जो यह यव का निशान है यह जिसे आख की शेप भी कहा जाता है जो के आपके अंगूठे पे बनती है तो इसके बारे में हम जानेंगे पर उससे पहले अब देखे जरूरी नहीं है कि आपके अंगूठे में भी इस परकार से ही यह शेप बन रही हो पहले हम कुछ अलग-अलग पॉसिबिल्टिस को देखेंगे और बताएंगे कि उनके पीछे का राज क्या है अब देखे हो सकता है कि आपके अंगूठे पे इस परकार से छोटी सी आँख की शेप बन रही हो और एक लाइन बन रही हो या फिर हो सकता है कि बीच में एक शेप बन रही है लेफ्ट और राइट में फिर लाइन बन रही है या फिर ये भी हो सकता है कि इस साइड में बन रहा हो ये आँख की शेप का निशान और साइड में एक लाइन बन रही है तो इन तीनों का ही अलग-अलग बतलब है आए जान लेते हैं सबसे पहले मान के ज़िए कि ये जो शेप है इस परकार से इस साइड बन नहीं है और एक लाइन बन नहीं है तो इसका मतलब ये है दोस्तों के ऐसे व्यक्ति जो है कम उमर में ही बड़ी सफलता को हासिल कर लेते हैं या फिर इनके पास साधन जल्दी मिल जाते हैं इनको आगे बढ़ने के मतलब कि अगर बिजनेस में इन्वेस्ट करना है तो इनको इन्वेस्टमेंट जल्दी मिल जाती है और अगर ये जॉब में इंट्रेस्टेड है तो इनको उपरसिडिटी जल्दी मिल जाती है और इनका जो जवानी है या फिर ये कहिए कि कम उमर में इनको सुख सुविधाओं का लाब प्राप्त होता है अब इसके बाद मान के चलिए कि यही शेप बीच में बन रही है और यहाँ पर जो है साइड में दोनों साइड मतलब लाइन बन रही है तो इसका मतलब यह है दोस्तों के इनको मिडल एज में जाकर सफलता पाने का मौका मिलता है मैनत बहुत ज़्यादा करनी पड़ती है, स्ट्रागल भी करना पड़ता है, उतार चड़ा भी आएंगे जीवन में ज़्यादा कर देखने को मिलता है कि फैनेशल कंडिशन का रिलेटड प्रॉब्लम्स रहती हैं पर यह लाउंग टर्म के लिए नहीं होती है मिडल एज में आते आते इनको आगे चलकर बड़ी सफलता हासल करने का मौका मिल जाता है और यह आगे बढ़कर अपनी मन चाही इच्छा भी पूरी कर पाते हैं अब इसके बाद मान के जलिए कि इस साइड यव का साइन बन रहा है और इस साइड रेखा बन रही है तो आपको बताना चाहेंगे कि इनका चाहे जवानी चाहे मेडल एज कैसी भी क्यों न निकले पर बुड़ापा आते आते इनके पास सारी सुक्स विधाएं होती है और इनको अपने घरवालों का भी प्यार और सपोर्ट मिलता है आपको बताते दोस्तों अब यहां पर बुड़ापे में कई बार होता है कि किसी को वो प्यार या फिर प्रिवार का जो सुपोर्ट है नहीं मिल पाता है और पैसे से विव वन्चित रह जाते हैं पर अगर यह वाली मतलब जो आपको शेप बताई है अगर यह आपके होती है अब हम जानेंगे यहां पर अगर इस परकार से आख की शेप बन नहीं है तो इसका क्या मतलब होता है अगर इस परकार से एक आख की शेप और वो भी प्रोपर बन नहीं है तो आपको बता दे कि यह जो है आपके जीवन में दोस्तों मैं चाही इच्छा पूरी करने का मौका देती है अब एक बात का ध्यान लखिएगा कि यहां पर जो ये दोनों पॉइंट हैं लेफ्ट और राइट ये दोनों ही साइड मिलने चाहिए आपस में आप कुछ हो सकता है कि कुछ लोगों के अंगूठे में इस प्रकार से पैरलर लाइन्स होती है दो तो आपको फिर कहीं जाकर बनता है यव का निशान या फिर आँख की शेप अब यहां पर आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि ये जो मन चाहिए इच्छा पूरी करने का मौका है ये कब तक मिलेगा आपको बता दें कि दोस्तो लाबर 30 साल की उमर के बाद आपको मौका मिलेगा इस से पहले जो भी आप कारे करते हैं चाहे जौब है चाहे बिजनस है आप उसमें कदम जमाईए और पूरी निश्था से पूरी लगन से कारे करते रहिए और आपको मौका जरूर मिलेगा आपकी मन चाही इच्छा पूरी करने का आप चाहे आपको प्रोपर्टी लेनी है या फ यह पही बन नहीं हो किसी किसी के अंगूठे में एक सीधी लाइन होती है सिर्फ इस प्रकार से एक लाइन तो इसका चाहे मतलब होता है आपको बताना चाहेंगे कि ऐसे लोग थोड़ा जिद्धी किसम के होते हैं और इनका जो नेचर है शौर्ट एमपर वाला होता है मतलब जल्दी इनको गुसा आना शुरू हो जाता है और उपर से मांगे कर रहे हैं तो उन में इनको सैटिस्फेक्शन नहीं मिल रही है क्यूंकि जितनी यह महनत कर रहे हैं उतना उनको फ़ल ना मिले और वह भी शुरुआती समय में तो जल्द ही अपना मन भी जाते हैं तो आपको यह रिक्मेंट करेंगे कि किसी एक कारे को चुने उसे कम से कम 3 साल तक जलूर करें कि यहां पर अगर आ ऐसा करते हैं तो आप पर अपने कदम जबाअ पाएंगे उस कारेि encompass और आगे चलकर आपको बड़ी सफलता पाने का मौका मिल पाएगा अगर आपने मन डावेट किया और कारे बार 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 बदलते रहे तो आपको सफलता मिलने में बहुत जादा समय लगने वाला है अब कुछ लोगों के अंगोठे में इस परकार से आरीटेडी रेखाएं हो सकती है अलजी हुई रेखाएं या फर हो सकता है कि एक सीधी रेखा है और ये बीच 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 बिसे टूट रही है तो इसका क्या मतनow होता है आपको बताना चाहेंगे दोस्तों कि इस condition में जो है आपके मन में उल्जन रह सकती है या फिर confusion रह सकती है कि आपको किस और कदम बढ़ाना चाहिए मतलब कि आपको जॉब करनी चाहिए, बिजनस करनी चाहिए या फिर जो आपको कारे बसंद होता है, आपको उसमें भी confusion रहती है कि ये करें या ना करें, तो आपको बताना चाहेंगे कि आप थोड़ा समय लीजी और किसी एक कारे को चुनकर आगे बढ़िएगा, क्योंकि अगर आपने अलग-अलग कारे को पकड़ा तो वहाँ पर जो है दोस्तो आपको satisfaction तो मिली ही नहीं पाएगी और उपर से आपको सफलता का सामना करना पड़ेगा तो आप ये बिलकुल भी नहीं चाहेंगे, तो आपको किसी एक कारे को चुनना है और उसे आगे बढ़ाते हुए अपनी जीवन में सफलता को भी हासिल करना है इसके बाद अमान के चलिए कि आपके अंगुठे पे दो पैरलर लाइन बन नहीं है कुछ इस पर का, मतलब कि दो सीड़ी रिखाएं हैं, इनके पॉइंट्स नहीं मिल रही हैं नहीं लेफ्ट से नहीं राइट से तो बताना चाहेंगे कि ऐसे लोग जो हैं शांक सुभाव की होते हैं मतलब कि ये जादा ना तो बड़ी इच्छा रखते हैं, बड़े धनलाब की और नहीं इनके अंदर कोई लालच होता है ये अपने समान्य जीवन को वैटीत करना पसंद करते हैं और उपर से आपको बता दें कि इनके जीवन में डबल ओपरचिनिटी से रहती हैं मतलब कि हो सकता है कि ये जौब के साथ बिजनस करें और ये भी हो सकता है कि ये एक साथ दो बिजनस करें तो इस परकार से जो है इंके जीवल में double opportunity रहती है और दो-दो income के source भी रहती है और यहाँ पर दोस्तों दो-दो income source रहेंगे तो मुनाफ़ा भी double होगा अब आपको बता दे कि यहाँ पर जो है पहली जो इनको सफलता मिलती है जल्दी मिल जाती है मतलो कम उमर में मिल जाती है पर जो दूसरा मोका है या फर यह कहिए कि दूसरा इंकम का सोर्स जो है उसको चलने में थोड़ा समय लग सकता है पांच से साथ साल का तो इनको लेट करना पड़ेगा अब यहां पर जो है पहला मौका जल्दी है दूसरा मौका थोड़ा लेट है पर आगे चल कर दोनों ही कारे एक साथ होंगी और इनके जीवन में धनका भी आगमन होता है अब यह तो बाद होगी दोस्तों अंगूठे बनने वाली रेखा का क्या मतलब ह अब आगम जानेंगे कि यह जो अंगूठे के हिस्से होते हैं उपर और नीचे वाले मतलब कि यह जो बीच की लाइन है इसके बाद यह जो उपर और नीचे के हिस्से हैं इनके छोटे या बड़े होने से आपके जीवन पे क्या परभाव पड़ता है आए जान देते हैं अ अगर किसी जिद को पकड़ लिया तो उसको पूरे करे बिना नहीं मानते हैं अब ये एक negative point भी है पर आप इसे positive point भी बना सकते हैं अगर आप इस जिद वो अपने career में लगाएं और अगर आपने एक goal set कर लिया तो आपको वो सफलता प्राप्ट करने से कोई नहीं रोख ये किसी problem को कैसे solve करना है उसमें से कैसे निकलना है किसी मुश्किल में से कैसे निकलना है ये भली भांती जाते हैं और इसी के साथ ये एक group को अच्छे तरह से lead कर सकते हैं और यहाँ पर दोस्तों अगर आप politics में trust रखते हैं या फिर राजरीती में अपना कदम जवाना च shape का रहसे क्या है या आखर ये कहिए कि यव का रहसे क्या है आई हो कि आपके सबी डाउट से यहां पर clear हो गए होंगे पर अगर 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 आपके स्टोपिक के उपर वीडियो देखना चाहते हैं तो वह भी आप हमेशेट कर सकते हैं पर एक जुरूरी बात जो आपको हम 100% accurate नहीं होती है माने वाले मानते हैं इसके according ही आगे कदों बढ़ाते हैं बट अगर आपको उनसे में विश्वास नहीं है तो आप अपना अपचार हमें comment box में बता सकते हैं और ये वीडियो पस नाई हो तो like करें शेर करें और अगर आप हमारे चैनलों पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब करें बैल आकिन जुरू जबादें नेक्स वीडियो के अपडेट के लिए मैं आप सुनूँगा एक और एडरस्टिंग दो पे के साथ तब तक मुझे इजाज़त दीजिएगा नमस्कार